हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Trade Booster में, जहां हम शेयर्स को करते हैं एनालाइज TECHNICAL और FUNDAMENTAL बेसिस पर और आपको देते हैं बाइंग कॉल्स बाइंग प्राइस और टारगेट के साथ। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल Trade Booster को सब्सक्राइब ना किया हो सो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे हर वीडियो और हमारे हर सेशन का अपडेट मिलता रहे। एंड हमारे Twitter और Telegram ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, सो आप हमको Twitter पर भी फॉलो कर सकते हैं और साथ ही साथ अगर आप जुड़ना चाहते हैं हमारे साथ हमारे Telegram ग्रुप में, सो आप हमारे Telegram ग्रुप में भी जुड़ सकते हैं। सो चलिए फ्रेंड्स, चलते हैं आज के मेन टॉपिक पर। और फ्रेंड्स, हमारा आज का मेन टॉपिक ये बिटकॉइन या Blockchain technology के ऊपर नहीं है। हमारा जो टॉपिक है वो है ब्लैक, Blockchain technology से रिलेटेड एक company के ऊपर। अब ये तो आप सब जानते ही हैं कि ब्लो-, Blockchain technology भविष्य का, आ, भविष्य की टेक्नोलॉजी है। सो अगर कोई company Blockchain technology पर काम कर रही हो, सो इसका मतलब फ्यूचर में उस company के ग्रो होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होंगे। फ्रेंड्स, हुआ यूँ कि हम company को एनालाइज करते करते पहुँचे company की वेबसाइट पर और वेबसाइट पर जाने के बाद हमको पता लगा कि ये company Blockchain technology पर काम कर रही है। सो चलिए करते हैं इस company को एनालाइज और चलते हैं सीधे company की वेबसाइट पर। सो फ्रेंड्स, नाउ हम आ चुके हैं company की वेबसाइट पर। Company का नाम है happiest mind. Company है फ्रेंड्स आईटी सेक्टर से रिलेटेड है company. और ध्यान से देखिए company की ये वेबसाइट है और वेबसाइट पर सबसे फर्स्ट जो आपको मोटे-मोटे अक्षरों में दिखाई दे रहा है वो लिखा हुआ है Blockchain technology. Company के बिजनेस में डिजी कैपिटल company का एक बिजनेस है, रैपिड प्रोटोटाइपिंग एक company का बिजनेस है, डिजिटल प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कराती है company. Company आईटी से रिलेटेड और कई सारे बिजनेस में है, लेकिन हमने जो इस company को फोकस में रखा है वो रखा है केवल Blockchain technology की वजह से, जो कि एक फ्यूचर की टेक्नोलॉजी है और ये company Blockchain technology पर काम कर रही है। अगर बात करें फ्रेंड्स इसके फंडामेंटल्स की, सो फंडामेंटल में रेवेन्यू अप ट्रेंड के अंदर है, नेट profit भी अप ट्रेंड के अंदर है company का। Profit एंड लॉस स्टेटमेंट में 2017 में जो 445 करोड़ का रेवेन्यू था वो बढ़कर हो चुका है 714 करोड़ का। नेट इनकम 4 करोड़ से सीधा 71 करोड़ हो चुकी है ओनली फोर ईयर के अंदर। टॉप लाइन बॉटम लाइन दोनों अप ट्रेंड के अंदर ही है। अगर फ्रेंड्स बात करें company के शेयर कैपिटल की, बैलेंस शीट के अंदर, सो शेयर कैपिटल है 28 करोड़ का, रिजर्व है चार सौ सत्ता-, चार सौ छत्तीस करोड़ जो कि अप ट्रेंड के अंदर है, और डेप्ट है ओनली 80 करोड़ का बोरोइंग और वो भी डाउन ट्रेंड के अंदर है तकरीबन 3 सालों से। 117 करोड़ की इन्वेस्टमेंट है company के पास में। कैश फ्लो स्टेटमेंट के अंदर तकरीबन 3 सालों से company का जो ऑपरेटिंग एक्टिविटी से कैश है वो जनरेट कर पा रही है company, पॉजिटिव में है।
और company फ्री कैश भी जनरेट कर रही है। और अभी करंट में company का ज़्यादा से ज़्यादा कैश जा रहा है इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ के अंदर। आठ हज़ार करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है company का। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है चौदह परसेंट का। रिटर्न ऑन इक्विटी है eighty five percent, then return on capital employed twenty seven percent का है। आ, तकरीबन तिरपन परसेंट के आसपास प्रमोटर्स की होल्डिंग है अपनी company में और म्यूचुअल फंड के पास में है छः परसेंट के आसपास स्टेक। एफ I I के पास में है तकरीबन साढ़े सात परसेंट का स्टेक company के अंदर। टी सी एस, इन्फोसिस और एच सी एल टेक्नोलॉजी ये तीन मेजर कॉम्पिटिटर हैं company के। चलिए अब आपको दिखाते हैं company के शेयर की परफॉर्मेंस कैसी रही है। Company के शेयर का वन वीक का रिटर्न है आ, तकरीबन माइनस में है दो परसेंट के आसपास। आ, वन मंथ का रिटर्न है वो भी माइनस में है माइनस साढ़े तीन परसेंट का। वन ईयर का रिटर्न है तकरीबन फोर्टी थ्री परसेंट के आसपास। और शेयर अभी I P O आया था इस company का जस्ट सितंबर में, 2020 के सितंबर में। Company का स्टॉक ट्रेड कर रहा है सत्ताईस के पी और आ, तकरीबन नौ के पीबी रेशियो पर। अब फ्रेंड्स चलते हैं company के कैंडलस्टिक चार्ट पर और आपको बताएंगे company के अंदर आपके एंट्री लेवल क्या होंगे। सो फ्रेंड्स ये है company के शेयर का कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न जो कि अभी है कंसोलिडेशन जोन के अंदर। अगर लॉन्ग टर्म के चार्ट की बात करें तो वो ट्रेंड के अंदर है। अब मेन क्वेश्चन है कि इसके अंदर आपको एंट्री कौन से लेवल पर लेनी चाहिए। सो आपके एंट्री के लेवल होंगे जब ये ऊपर वाले रेसिस्टेंस को ब्रेकआउट मिलेगा, यानी कि 570 के लेवल को जब company ब्रेकआउट दे देगी तब आप इसके अंदर एंट्री करेंगे और इसको होल्ड करेंगे लॉन्ग टर्म के लिए, क्योंकि blockchain technology का बिजनेस फ्यूचर का बिजनेस है, इसलिए आप इसको लंबे समय के लिए बाई कीजिए और होल्ड कीजिए। सो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का एनालिसिस। Comment बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना आपको हमारा एनालिसिस कैसा लगा। चलिए अब चलते हैं, बाय बाय।